नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube के लिए प्रोफेशनल thumbnail कैसे बनाएंगे। जी हां दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है। अगर आप प्रोफेशनल thumbnail बनाना चाहते हैं या फिर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूं कि एचडी क्वालिटी में प्रोफेशनल thumbnail कैसे बनाते हैं। मेरा नाम कमाल फारूक है, Technical Farooq चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको इसी तरीके के नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहे हमेशा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं।
तो दोस्तों मैं आ गया हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पे और यहां पे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं कि पिक्सल ऐप से आप आसानी से कैसे thumbnail बना सकते हैं। तो सिंपल दोस्तों आपको अपने मोबाइल के पिक्सल ऐप को ओपन करना होगा। जैसे दोस्तों ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे उसका इंटरफेस नज़र आ जाएगा। अब आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे आइकन नज़र आ जाएंगे। तो सिंपल दोस्तों आपको सबसे पहले thumbnail जो बनाना है वो किस चीज़ का thumbnail बनाना है, तो इसके लिए आपको बैकग्राउंड चूज़ करना होगा। तो बैकग्राउंड चूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले तीन डॉट पर क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। सबसे पहले अगर आपने नेट से कोई thumbnail वगैरह चूज़ करना चाहते हैं तो गैलरी में जो सेव किए हुए हैं या फिर फ़ोटो वगैरह है तो उसके लिए आपको गैलरी में जाना होगा, नहीं तो यहाँ पे फुल स्क्रीन है। उसके बाद से अगर आप फ़ोटो खींच करके और उसे thumbnail बनाना चाहते हैं तो यूज़ इमेज फ्रॉम कैमरा, उसके बाद से एक्सपोर्ट इमेज है, उसके बाद से इमेज साइज है। जी हाँ दोस्तों, मुझे इंपॉर्टेंट इमेज साइज पे है तो सबसे पहले आपको इमेज साइज पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको जाना होगा कस्टम पे। जी हाँ दोस्तों, कस्टम पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको स्क्वायर मिल जाता है, प्रोफाइल पिक्चर मिल जाता है, यूट्यूब चैनल बैनर मिल जाता है, youtube thumbnail मिल जाता है, फेसबुक कवर आर्ट मिल जाता है और यहाँ पे गूगल प्लस मिल जाता है, ट्विटर मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे youtube thumbnail पे क्लिक करना होगा और जैसे दोस्तों youtube thumbnail पे क्लिक करेंगे तो आपका साइज यहाँ पे आ जाएगा। आप यहाँ पे ओके कर देना है। जी हाँ दोस्तों, ओके करने के बाद से आपके सामने यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखा हुआ आएगा, इसको सबसे पहले इसे डिलीट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, डिलीट करने के बाद से आपको करना क्या है दोस्तों, आपके सामने जो thumbnail का साइज है वो आ गया। अगर आपने नेट से डाउनलोड किया thumbnail तो आप ले सकते हैं, नहीं तो अदरवाइज़ यही काफ़ी है। अब मुझे करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे टेक्स्ट और इमेज लगाना है। तो टेक्स्ट और इमेज लगाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। तो सिंपल दोस्तों आपको यहाँ पे जाना होगा, यहाँ पे आपको टेक्स्ट मिल जाएगा, करंट डेट मिल जाएगा, अगर आप डेट लगाना चाहते हैं तो भी मिल जाएगा, स्टिकर्स मिल जाएंगे, शेप्स मिल जाएंगे, फ्रॉम गैलरी से आप फोटो भी यहाँ से ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना फ़ोटो ले लेता हूँ। तो फ़ोटो लेने के लिए गैलरी पे जाना होगा। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पे रिसेंट जितने भी फोटो हैं वो आ जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे तीन लाइन पे क्लिक करना होगा। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद से आपको जाना होगा गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद से आपको यहाँ पे एल्बम में जाना होगा, अपने फ़ोटो को चूज़ कर लेना होगा। तो यहाँ पे मैं एक फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ। फ़ोटो चूज़ करने के बाद से उसका साइज़ भी आप यहाँ पे ले सकते हैं और यहाँ पे आप ओके कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसे ओके करेंगे तो आपके सामने ये फ़ोटो आ जाएगा। अब यहाँ पे फ़ोटो जो आया है वो थोड़ा सा लाइट इसमें कमी है, लाइट की कमी है। तो इसके लिए आपको जाना कहाँ है दोस्तों, आपको जाना है यहाँ पे आ, एक के बगल वाले जो आइकन है इस पर आपको जाना है और यहाँ पे आपको आगे जाना है। ठीक है दोस्तों, एक के बगल वाले आइकन पे जाना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके आगे जाना है। यहाँ पे कलर फिल्टर्स का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और अपने हिसाब से यहाँ पे ब्राइटनेस और कलर जो है वो चूज़ कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, कंट्रास्ट जो है वो भी आपको चूज़ कर लेना है और ब्राइटनेस जो है वो भी चूज़ करके यहाँ पे ओके कर देना है। तो मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया। अब उसके बाद से आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ पे सारा मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, आपको समझ में आ जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको शेप चूज़ करना है। तो दोस्तों अब आपको करना क्या है, आपको जाना है प्लस वाले आइकन पे और प्लस वाले आइकन पे जाने के बाद से यहाँ पे शेप्स जो है उस पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे शेप्स मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आप अपने हिसाब से इस शेप्स को साइज ले लीजिए और यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको बहुत सारे यहाँ पे शेप्स मिल जाएंगे। स्टार है, दिल है, राउंड है, एरो है, बहुत सारे मिल जाएंगे। लेकिन फ़िलहाल मुझे यहाँ पे स्क्वायर ही लेना है। स्क्वायर लेने के बाद से आपको करना क्या है दोस्तों, नीचे जाना है स्क्रॉल करके और यहाँ पे आपको कलर मिल जाएंगे। कलर अपने हिसाब से भी आप बना सकते हैं, उसके लिए आपको प्लस पे जाना होगा, लेकिन मैं यहाँ पे अपने हिसाब से कलर चूज़ कर लेता हूँ। कलर चूज़ करने के बाद से आपको सिंपल यहाँ पे ओके कर देना है। जी हाँ दोस्तों, ओके करने के बाद से आपके सामने यहाँ पे शेप्स आ गए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे अपने हिसाब से इसको राउंड शेप में ले लेना है या इसको घटाना बढ़ाना है। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे सारा प्रोसेस आपको बताता चलूँगा ताकि बेहतर लगे, आपको काफ़ी अच्छे तरीके से आपका thumbnail बन जाए। तो दोस्तों यहाँ पे thumbnail बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपने शेप्स लिया और यहाँ पे शेप्स लेने के बाद से आपने क्या किया, इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको टेक्स्ट लेना है, तो टेक्स्ट लेने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, आपको जाना है प्लस वाले आइकन पे और यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे टेक्स्ट आ जाएगा। अब यहाँ पे डबल क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, डबल क्लिक करेंगे अपने आप अपने हाथ से भी इसे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे मुझे लिखना है how to make. जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने लिखा how to make, यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से आप यहाँ से साइज छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, साइज यहाँ से भी आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे मुझे आसान लगता है अपने साइज को यहाँ से हम चूज़ कर लेते हैं। और फ्रंट की जहाँ तक बात है दोस्तों, तो यहाँ पे स्टाइल जो है आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, अपने फ्रंट के फॉन्ट के स्टाइल को यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। ब्राउज़ पे जा सकते हैं और ब्राउज़ पे जाने के बाद से यहाँ पे सिंपल लिखा हुआ है, आप कोई भी अपने हिसाब से ले सकते हैं। दोस्तों thumbnail में कोई भी आप कलर यूज़ करें तो ऐसा हो कि भड़काऊ हो, चटकदार हो, ताकि कोई भी thumbnail को देखते देखते आपके वीडियो को क्लिक करे। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पे देखें कि how to make मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे कलर के लिए आपको ए वाले आइकन के अंदर ही यहाँ पे कलर जो है वो चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कलर लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से अपने हिसाब से जो है आप यहाँ पे कलर जो है वो चूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने यहाँ पे कलर चूज़ कर दिया। अब यहाँ पे मुझे ओके करना है और शैडो जो है वो ब्लैक है तो अच्छा नहीं लग रहा, तो शैडो जो है मुझे वाइट करना है। तो शैडो के लिए आपको जाना होगा ए के अंदर ही, यहाँ पे जो आइकन है आगे बढ़िए, यहाँ पे स्ट्रोक है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिंपल दोस्तों जाना है वाइट पे। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे वाइट पे देख लीजिए, मैंने जैसे ही वाइट पे क्लिक किया तो हमारा शैडो जो है वो ब्लैक वाला जो था वो वाइट हो गया। अब मुझे सिंपल यहाँ पे ओके करना है। ओके करने के बाद से शैडो पे भी क्लिक करके मुझे सिंपल वाइट कर देना है। स्ट्रोक मैंने वाइट किया, अब यहाँ पे शैडो भी वाइट कर दिया, यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद ये दोनों चीज़ जो है स्ट्रोक और शैडो मैंने वाइट कर दिया। तो यहाँ पे अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब मुझे करना क्या है दोस्तों, इसी फॉन्ट को डबल कॉपी करना है। तो ए वाले के अंदर ही, ए वाले आइकन के अंदर ही यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है। सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे वही टेक्स्ट डबल कॉपी हो गया। तो अब मुझ-, मुझे क्या करना है, इसी पे डबल क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, डबल क्लिक करने के बाद से यहाँ पे मुझे इस फॉन्ट को हटा देना है, इस टेक्स्ट को हटा देना है। और यहाँ पे टेक्स्ट हटाने के बाद से आपको लिख देना है how to make professional. तो प्रोफेशनल आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे प्रोफेशनल लिखेंगे यहाँ पे ओके कर देंगे और ओके करने के बाद से आपके सामने वही चीज़ जो है how to make professional आ गया। अब आप इसके फॉन्ट को चेंज कर दीजिए, सॉरी इसके फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो कलर चेंज करने के लिए और फॉन्ट चेंज करने के लिए आपको ए के अंदर ही आगे जाना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉन्ट का जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करके और आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे बहुत सारे जो है वो फॉन्ट मिल जाएंगे। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बहुत सारे यहाँ पे फॉन्ट मिल जाएंगे, आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पे इस फॉन्ट को चूज़ करूँगा क्योंकि मुझे ये काफ़ी पसंद है और इसे मैं ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद से आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारा जो फॉन्ट का कलर, सॉरी फॉन्ट का जो साइज़ है वो भी चेंज हो गया और यहाँ पे स्टाइल है वो भी चेंज हो गया। तो मुझे यहाँ पे अपने हिसाब से फॉन्ट के साइज़ को ले लेना है। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पे मुझे करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे कलर जो है रेड और रेड अच्छा नहीं लग रहा तो रेड मुझे चेंज कर देना है। तो यहाँ पे अब आपको जाना है कलर पे। कलर पे जाने के बाद से आपको अपने हिसाब से कोई भी जो है वो आप यहाँ पे प्रोफेशनल लिखा हुआ है, आप यहाँ पे कुछ भी कोई भी कलर जो है वो चूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे ब्लैक भी ले सकता हूँ लेकिन ब्लैक अच्छा नहीं लगेगा, तो मैं अपने हिसाब से यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके कलर जो है मैं बना लेता हूँ और यहाँ पे ओके कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पे और कलर चेंज कर दिया। चेंज करने के साथ साथ मुझे जो शैडो है वो सही नहीं लग रहा क्योंकि वाइट है, वाइट पे ये धुंधला हो जा रहा, तो मुझे क्या करना है, शैडो यहाँ पे चेंज करके ब्लैक कर देना होगा। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे शैडो स्ट्रोक जो है पहले मैं इसे ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है, और ब्लैक करने के बाद से शैडो भी मैं यहाँ पे ब्लैक कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि how to make professional जो है वो अलग हो गया। अब यहाँ पे मुझे एक टेक्स्ट और लिखना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है, चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे एक और टेक्स्ट लिखना है, how to make professional thumbnail. तो thumbnail के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, आपको यहीं पे एक बार और क्लिक करना होगा और यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे आप एक thumbnail लिख लीजिए। मैं यहाँ पे thumbnail लिख लेता हूँ, thumbnail, और यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से आप चाहें तो अपने साइज को यहाँ से स्टाइल को, फॉन्ट के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल जो है स्टाइल चेंज कर देता हूँ।
ब्राउजिंग पे चले जाएंगे और यहाँ पे सिंपल लिखा हुआ है, इस पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, नहीं तो आप ये जो है ना स्टाइल सही नहीं लग रहा तो मैं यहाँ पे अपने हिसाब से एक और फॉन्ट पे जा कर के और यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ, सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि स्टाइल, अगर आप स्टाइल पे क्लिक करते हैं तो इसका जो साइज़ के अलावा इसमें और बोल्डनेस आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बोल्ड वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये और बोल्ड हो जाएगा। यहाँ पे ओके कर देंगे। कोई भी टेक्स्ट जो है पतला हो तो आप इसे बोल्ड यहाँ से स्टाइल से कर सकते हैं। और बैकग्राउंड को अगर आप यहाँ पे thumbnail के बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो आपको सिंपल यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओके करना होगा, इनेबल करना होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने जो thumbnail का बैकग्राउंड है पीछे का वो मैंने ले लिया। अब यहाँ पे मुझे अपने हिसाब से thumbnail का बैकग्राउंड का कलर जो है वो चूज़ कर लेना है। आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए। और thumbnail का जो साइज़ है बैकग्राउंड का वो भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता चलूँ। ठीक है, अपने हिसाब से आप यहाँ पे साइज़ जो है वो चूज़ कर लीजिए। चूज़ करने के बाद से आपको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद से आप यहाँ पे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, कोई मैटर नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे मुझे दोस्तों करना क्या है, मैंने हिंदी में भी लिखना चाहता हूँ कि thumbnail kaise banaye. तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर में आपको जाना है प्लस वाले आइकन पे और यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करके और एक टेक्स्ट लिख लेता हूँ, thumbnail बनाना सीखें। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे thumbnail बनाना सीखे मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे मुझे यहाँ से इसे खींच करके नीचे लेके आना है, इसके साइज़ को बड़ा कर देना है। बड़ा करने के साथ साथ यहाँ पे आपको इसके फॉन्ट को भी बड़ा करना है, बोल्ड करना है। तो आपको जाना होगा स्टाइल पे, यहाँ पे आपको जाना होगा इस पे, बोल्ड कर देंगे। जैसे दोस्तों बोल्ड करेंगे तो यह हमारा टेक्स्ट जो है वो बोल्ड हो गया। अब यहाँ पे सिंपल आपको करना क्या है, यहाँ पे ओके करना है। ओके करने के बाद से आपको बैकग्राउंड लेना है, तो बैकग्राउंड पे आपको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद से आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमने बैकग्राउंड ब्लैक ले लिया। यहाँ पे आप रेड भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। तो मैं सिंपल दोस्तों यहाँ पे ब्लैक लूँगा। ब्लैक लेने के बाद से जो thumbnail के बनाना सीखे का जो बैकग्राउंड है, इस बैकग्राउंड ये थोड़ा सा छोटा पड़ रहा तो मुझे कवर करना है पूरा। पूरा कवर करने के लिए आपको पूरा यहाँ पे ले लेना होगा। ठीक है, यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं घटा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा thumbnail जो है वो बन करके रेडी होने वाला है। अब यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रॉम गैलरी पे जाएंगे और यहाँ पे एक यूट्यूब के आइकन को चूज़ कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैंने यूट्यूब का आइकन ले रखा है, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके करेंगे। ओके करने के बाद से आपके सामने यहाँ पे आइकन जो है वो आ गया। जी हाँ दोस्तों, यूट्यूब से रिलेटेड है तो यूट्यूब का आइकन रहे तो ज़्यादा बेहतर है, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ पे thumbnail जो है वो हो गया। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी छोटा बड़ा कर सकते हैं।
और यहाँ पे आप इसे चढ़ा सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो पीछे का फ़ोटो भी आप यहाँ से हटा सकते हैं, थोड़ा सा और इसे कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि इस पर क्लिक करके, फ़ोटो पे क्लिक करके आप इसे भी फ़ोटो को इधर उधर कर सकते हैं और इसे भी, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे मैं शैडो वगैरह देना चाहता हूँ, तो शैडो देने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों, आपको ए के बगल वाले आइकन पे जाना है और यहाँ पे आपको शैडो और स्ट्रोक पे क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे इनेबल करेंगे। यहाँ पे आप ब्लैक और वाइट कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी वाइट है, यहाँ पे ब्लैक है, तो आप ब्लैक ले सकते हैं, वाइट ले सकते हैं। मैं फ़िलहाल वाइट लेता हूँ। उसके आगे मैं शैडो जो है वो भी चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे शैडो है तो शैडो वाले आइकन पे क्लिक करके और इसे इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद से आप यहाँ पे शैडो ले सकते हैं। शैडो में जो फेदर वगैरह है वो भी आप घटा बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो मैं पूरा कर देता हूँ ताकि काफ़ी खूबसूरत लगे। और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद से आप यहाँ पे देख पा रहे हैं how to make professional thumbnail, और ये हमारा thumbnail बनाना सीखे, सारा चीज़ हो गया ओके। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि powerdirector पे वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं यूट्यूब के लिए, तो मैंने इस पे एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और नहीं तो आप हमारे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। लगभग दस बारह मिनट का वीडियो है और एक अच्छे तरीके से आप वीडियो एडिटर बन सकते हैं। तो दोस्तों अब इसे मुझे सेव करना है, तो सेव के पहले आपको यहाँ पर मैं बता दूँ कि यहाँ से आप बैक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ पे बैक करेंगे तो यहाँ पे जो भी चीज़ है ना वो बैक होते चलेगा, ठीक है दोस्तों। जैसे मैंने यहाँ पे बैक किया तो यहाँ पे यूट्यूब का जो भी फेदर वगैरह था, वाइट शेडो वगैरह था, वो हट गया, ठीक है दोस्तों। तो फिर से मैं यहाँ पे शेडो दे देता हूँ, ठीक है, क्योंकि बैक करने के बाद से वो हट गया था। अब यहाँ पे मुझे जाना है सेव पे। ये सेव का आइकन है दोस्तों और ये शेयर का आइकन है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप तीन डॉट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से एग्जिट हो सकते हैं और अबाउट में जाने के बाद से आप इसके बारे में जान सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे सेव मैं कर लेता हूँ, तो सेव एज इमेज पे जाएंगे और यहाँ पे हमको जाना है सेव टू गैलरी पे। दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, उम्मीद करते हैं काफ़ी पसंद आई होगी वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट करना ना भूलिए और शेयर करना ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.